दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे एक famous American poet RALPH WALDO EMERSON की लिखी एक पोएम Brahma. हाँ जी, हमारे गॉड Brahma की बात की गई है यहाँ पर। एक अमेरिकन पोएट हमारे गॉड Brahma के बारे में लिखता है, क्योंकि मैंने आपको कई बार बताया कि अमेरिकन्स बहुत ज़्यादा प्रभावित थे हिंदू कल्चर से, हिंदू माइथोलॉजी से और हिंदू गॉड से। Brahma, जिन्हें क्रिएटर ऑफ द वर्ल्ड यानी इस संसार का रचयिता माना जाता है, उनके बारे में लिखने से पहले RALPH WALDO EMERSON ने बहुत सारे सोर्सेज से नॉलेज ली थी, यानी पहले रिसर्च की थी, जैसे विष्णु पुराण हो गई, कथा उपनिषद, भगवत गीता और न जाने कितनी किताबें। हम सबको काफ़ी कुछ पता है Brahma के बारे में, तो हमें ये पोएम अच्छे से समझ में आएगी। हम लोग पोएम शुरू करते हैं। पोएम की शुरुआती लाइनें बोलती है, if a red slayer think he slays, if a red slayer think he slays. दोस्तों, स्लेयर का मतलब होता है एक इंसान जो किसी दूसरे इंसान को या दूसरे जानवर को एक वायलेंट वे में मारता है। तो इस लाइन का मतलब है एक गुस्से में लाल स्लेयर अगर ये सोचता है कि मैं मारने जा रहा हूँ किसी दूसरे इंसान या जानवर को, या मारता हूँ किसी दूसरे इंसान या जानवर को। दूसरी लाइन कहती है और if the slain think he is slain. Slain का मतलब वो होता है, वो इंसान होता है जो मारा जा रहा हो। तो मारा जाने वाला अगर ये सोच रहा है कि मैं मारा जा रहा हूँ और मारने वाला ये सोच रहा है कि मैं मार रहा हूँ, तो यहाँ दो टाइप के लोगों की बातें हो रही है, एक मारने वाला एक मरने वाला। जो अगर सोचते हैं कि मैं मार रहा हूँ या मर रहा हूँ, तो यहाँ पे ब्रह्म बोलते हैं दे नो नॉट वेल, लेकिन वो लोग ये बात तो जानते ही नहीं, द सटल वेज, छोटी छोटी चीज़ें, I keep and pass and turn again, कि वो जो मारने वाला है उसमें भी मैं हूँ और जो मरने वाला है उसमें भी मैं हूँ, और ऐसे ही चीज़ें एक साइकिल की तरह चलती जाती है। I keep and pass and turn again. उम्मीद करता हूँ ये पहला स्टैंजा आपको समझ में आया होगा। फार और forgot to me is near. यहाँ पे Brahma जी कहते हैं कि जो चीज़ बहुत दूर जा चुकी है या भुलाई जा चुकी है, यानी जो मर चुका है, वो मेरे बहुत करीब है। वो दुनिया के लिए तो मर चुका है, लेकिन मेरे लिए बहुत करीब है। Shadow and sunlight are the same. ये दिन और रात दुनिया के लिए होते हैं। शैडो और सनलाइट जो है दुनिया के लिए होती है, लेकिन मेरे लिए तो सब सेम है। The vanished gods to me appear. Vanished gods का मतलब दुनिया में जिन भगवानों ने जन्म लिया वो दुनिया से गायब ज़रूर हो चुके हैं, लेकिन मेरे लिए अब भी वो मेरे सामने हैं। And one to me are shame and fame.
और शेम हो या फेम हो, मेरे लिए दोनों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दोनों एक ही है। मतलब यहाँ पे Brahma जी कहते हैं कि जो भी चीज़ें, जो चीज इन चीज़ों को विटनेस करती है, यानी कि इन चीज़ों को बनाती है, उन सब में कौन है? मैं ही तो हूँ। They reckon ill who leave me out मतलब जो लोग मेरे में भरोसा नहीं करते हैं who leave me out का मतलब जो लोग मुझमें भरोसा नहीं करते हैं, वो लोग गलत गलत डिसीज़न लेते हैं। रेकन इल का मतलब गलत डिसीज़न लेते हैं, क्योंकि when me they fly यहाँ पे फ्लाई मतलब यहाँ पे पक्षियों की बात की जा रही है कि उड़ते हुए पक्षियों में भी मैं हूँ I am the wings और उनके पंखों में भी मैं हूँ। I am the doubter and the doubt मैं ही डाउट करने वाला भी हूँ और मैं ही डाउट भी हूँ। यानी मैं संदेह करने वाला हूँ और संदेह भी मैं हूँ। I am the hymn the Brahman sing और जो ब्राह्मण भजन गाते हैं, वो भी मैं ही हूँ। कहने का मतलब हर चीज़ में भगवान है, हर चीज़ में। The strong God's उन स्ट्रांग गॉड्स को जिनको तुम मानते हो पाइन फॉर my abode यहाँ पे अबॉर्ड का मतलब है घर। जिन स्ट्रांग गॉड्स को तुम पूजते हो, जिनके पास तुम जाना चाहते हो, वो स्वयं मेरे घर आना चाहते हैं। And pine in vain the sacred seven सात ऐसी पवित्र जगह है जहाँ मरने से पहले हर हिंदू जाना चाहता है पुण्य कमाने के लिए। तो यहाँ पे ब्रह्म बोलते हैं कि बेकार में ही लोग सात पवित्र जगहों पर जाना चाहते हैं but thou meek lover of good अच्छाई के समर्थक, मेरे पास आओ, तुम्हें मेरे पास आना चाहिए फाइंड मी मुझे ढूंढो। And turn thy back on heaven मेरे पास आने की चाह रखो हेवन जाने की, स्वर्ग जाने की नहीं, क्योंकि मेरे पास आकर के ही तुम्हें मोक्ष प्राप्त होगा। यहीं पर ये छोटी सी पोएम खत्म होती है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।